खंबा गणी सबको बस सारे देखेंगे राजस्थान के पड़ोसी राज्य, अपने भारत के कौन-कौन से पड़ोसी राज्यों की सीमा राजस्थान से लगती है और राजस्थान के कौन-कौन से जिलों की सीमा अपने पड़ोसी राज्यों से लगती है। तो सबसे पहले क्या याद करना पड़ो आप सबको, कितने राज्यों की सीमा लगो। तो कितने राज्य हैं टोटल? पांच राज्य हैं। कितने राज्य हैं? पांच राज्य हैं। तो सबसे पहले जो पांच से नाम शुरू होता है उसी राज्य की बात कर लेते हैं, पंजाब, दूसरे नंबर पे हरियाणा, तीसरे पे उत्तर प्रदेश, चौथे पे मध्य प्रदेश और पांचवें पे गुजरात। इसमें जो याद करने वाली बात है वो ये बात है कि जो दिल्ली है उसकी सीमा अपने राजस्थान से कोनी लगती, ठीक है। ये बात इसको रट लो, दिल्ली की सीमा जो है अपने राजस्थान से कोनी लगती, ठीक है। एनसीआर में आए हरियाणा के साथ लगो, लेकिन अपनो राजस्थान के साथ इसकी सीमा कोनी लगती, ठीक है। तो कैसे याद करोगे? पांच राज्य, कौन कौन से राज्य हो गए? पंजाब, हरियाणा, यूपी, एमपी, गुजरात। इस तरह याद कर लो। अब आपने ये देखना है कि इन राज्यों की सीमा अपने कौन कौन से जिलों के साथ लगो और कितने जिलों के साथ लगो। देखो घणो आसान है, कोई भी मुश्किल नहीं है। पंजाब की जो सीमा लगो, पंजाब के नाम में पंज आयो पंजाब, बाकी अपने सिर्फ दो जिले पंजाब के साथ सीमा लगायो, कौन कौन से? सिर्फ दो जिले, ठीक है। उसके बाद एक सेकेंड पेन चेंज कर, उसके बाद हरियाणा। हरियाणा देखो वैसे तो घना छुटकू सा है, पर इसके पास दिल्ली भी पढ़ो, इसके साथ अपने राजस्थान की राजधानी भी पढ़ो, तो घना ना शेखी मारदा रहो चौबीस आठ, ठीक है। तो इसके कितने जिलों की सीमा अपने हर, अपने कितने जिलों की सीमा हरियाणा के साथ लगो? सात जिलों की सीमा लगो। छोटा सा है फिर भी सात जिलों के साथ भिड़ो हो आके, ठीक है। उसके बाद यूपी, यूपी के अंदर दो ही शब्द है, यूपी, ठीक है। तो यूपी के जो है दो जिलों की सीमा अपने जो है यूपी के साथ लगो, ठीक है, इतना याद हो गया। उसके बाद मध्य प्रदेश, मध्य सब प्रदेश सबने याद होगा, जब अपना राजस्थान का एकीकरण होयो ना, घने अपने जगहों की जमीन का बंटवारा वास्ते खींचतान चल रही थी, तो इस चक्कर में अपनी घनी सारी सीमा, सबसे ज्यादा सीमा जो लगती है वो मध्य प्रदेश के साथ ही लगो। और अपने कितने जिलों भिड़ो मध्य प्रदेश के साथ? दस जिले भिड़ो। कितने जिले? दस जिले। यूपी के साथ दो, पंजाब के साथ दो, हरियाणा के साथ सात जिले और मध्य प्रदेश के साथ दस जिले। अब गुजरात, द लॉयन, कौन है हमारे प्रधानमंत्री? मोदी जी, ठीक है। पाकिस्तान साथ में लगो ना, छठी का दूध याद दिलानो है कि कौन ही दिलानो, और उनका छप्पन इंच को सीनो भी है, छठी का दूध छप्पन इंच का सीनो। तो गुजरात से अपने कितने जिलों लगो याद करन वास्ते? छह जिलों की सीमा लगो, याद हो गए। पंजाब के दो, यूपी के दो, हरियाणा के साथ, मध्य प्रदेश के दस, क्योंकि अपना खींचतान घनी तगड़ी चल रही थी उस टाइम पे, मैं मजाक में बोल रही हूँ सबको समझाने के लिए, ठीक है। और गुजरात के छह जिलों की सीमा लगो। अब आप सारे देखेंगे कि कौन कौन से जिलों की सीमा लगो। उस तो पहले मैं थारे को पांच जिले याद करवा रही हूँ, जिसमें क्या होगा, एक जिले की सीमा खत्म होगी, दूसरे राज्य की जिला सीमा लगनी उस तो शुरू हो जाएगी। देखो, गंगानगर हनुमानगढ़, भरतपुर, धौलपुर और बांसवाड़ा, ये पांच याद कर लो, क्योंकि इसमें एक राज्य से सीमा खत्म होएगी दूसरे से शुरू हो जाएगी। वो कौन कौन से आएंगे? हनुमानगढ़, ठीक है, हनुमानगढ़, भरतपुर, धौलपुर और बांसवाड़ा, ठीक है। अब पंजाब के अंदर कौन कौन सी सीमा लोगों की जो शुरू वाले दो जिले हैं, तो इसमें ज्यादा याद नहीं करना, गंगानगर और हनुमानगढ़ हो गयो। अब हरियाणा की किस तरह याद करूं, मैंने तारे को बताया हरियाणा के पास ना दिल्ली भी है, ठीक है, और जो है अपने राजस्थान की राजधानी भी लगो जयपुर, तो घनी शेखी मारते रमे, तो शेखी मारते रमे से याद कर लो। और हरियाणा के लोग हनुमान जी के भी भक्त है, घनो तगड़ो भक्त है, तो याद कर लो हनुमानगढ़। शेखी मारते रमे तो हरियाणा के लोगों के कौन सा याद हो गया? शेखावाटी रीजन। शेखावाटी रीजन में कौन कौन से जिले आओगे? चुरू, झुंझुनू और सीकर। चुरू, झुंझुनू और सीकर। और अपनी राजधानी हरियाणा के साथ भारत की राजधानी भी लगो, अपने राज्य की राजधानी भी लगो, तो जयपुर का भी बॉर्डर लगो। दूसरा, हरियाणा के लोग शेखी घने भाना तो घना प्यार प्यार दर्शाए जाओ ज्यादा ही दिखाने के वास्ते, तो अलवर हो गयो। और दूसरा भारत की राजधानी है, ठीक है, दिल्ली कटे की राजधानी है, भारत की राजधानी है, अपने देश की राजधानी है, तो दूसरी सीमा जो हरियाणा से लगो वो लगे मारो भरतपुर जिले की। भारत से याद कर लो भरतपुर जिले, सात जिले याद हो गए हो। हरियाणा के लोग हनुमान जी के भगत हैं, हनुमानगढ़ हो गए हो, घनी शेखी मार दे रहे तो शेखावाटी रीजन हो गए, चूरू, झुंझुनू, सीकर, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करियो इसमें अपने उसकी राज्य की राजधानी जयपुर, अलवर और भरतपुर हो गयो याद। यूपी के अंदर याद हो, यूपी के जब जिले याद करवाए थे तो मैंने कहा था नाग आ गए तो टैंक से घुस के भरतपुर में, और उन्होंने माधव को बुलाया था, बुलाया था कि नहीं बुलाया था, और फिर जब माधव जी ने खुश हो गए थे, नाग को शांतवांत कर दिया तो ढोल वोल बजाए थे। तो यूपी के तो दो ही जिले हैं, दोनों बड़े आसान है, भरतपुर और धौलपुर, भरतपुर और धौलपुर, बस इतना ही करना है यूपी को। अब मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश का किस तरह याद करो, देखो जिसकी खत्म हो रही है ना वटे तो शुरू हो रही है। पंजाब की हनुमानगढ़ पे खत्म हुई, हरियाणा की हनुमानगढ़ पे शुरू हो गई, हरियाणा की भरतपुर पे खत्म हुई, यूपी की भरतपुर से शुरू हो गई, और यूपी की धौलपुर पे खत्म हुई सीमा तो किसकी चालू हो गई? मध्य प्रदेश की चालू हो गई। इस तरह याद करो। अब मध्य प्रदेश के आपा ने दस जिले याद करने हैं, तो घना मुश्किल लग रहे होंगे ना किस तरह याद करें, किस तरह, कुछ मुश्किल नहीं है, कुछ मुश्किल नहीं है, घणो घणो आसान है। इसमें करना क्या, दो तो संभाग याद कर लो। कौन कौन से संभाग याद करोगे? मध्य प्रदेश के साथ अपनी घनी खींचतान चल रही थी तो भरतपुर संभाग, एक तो भरतपुर संभाग, दूसरा खींचान चल रही का मतलब क्या हुआ, हाथापाई हो रही थी, हाथापाई से याद कर लो हाड़ौती रीजन, हाड़ौती संभाग। हाड़ौती संभाग के तीन जिलों, चारों जिले नहीं, बूंदी को छोड़ दो, तीन जिलों, तीन जिले कौन कौन से रह गए? देखो बारां, झालावाड़ और कोटा, ठीक है। तो धोल भरतपुर संभाग के तीन जिले कौन कौन से? भरतपुर नहीं आएगा, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, तीन जिलों ये हो गए भरतपुर संभाग के, धौलपुर, करौली और सवाई माधोपुर, ठीक है। अब इसमें कंफ्यूज मत कर दियो कि भरतपुर भी आओगा, भरतपुर नहीं आएगा, मैंने पहले ही आपको चार जिले याद करवा दिए जिनकी सीमा खत्म हो रही है, चालू हो रही है। कौन कौन से है? हनुमानगढ़, भरतपुर, धौलपुर और बांसवाड़ा। तो मध्य प्रदेश के अंदर भरतपुर की सीमा को नहीं लगती, ठीक है, याद कर लो। तो एक तो हो गया भरतपुर संभाग, कुछ नहीं याद करना, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, सिर्फ संभाग याद कर लो, भरतपुर नहीं आएगा इतना। दूसरा हाथों हाथ हो गए थे तो हाड़ौती रीजन, हाड़ौती के कौन कौन से नहीं आएंगे इसके अंदर, बूंदी नहीं आएगा, बाकी तीनों आएंगे, तो कोटा, बारा और झालावाड़, ये हो गया। दूसरा ये जो हाथापाई हो रही थी काय वास्ते हो रही थी, इस हाथापाई का कारण क्या थे? इस हाथापाई का कारण था ये गढ़ मारो है, ये गढ़ मारो है। तो मेवाड़ के जो दो गढ़ है ना, उनकी सीमा मध्य प्रदेश तो लगो। कौन कौन से गढ़ है मेवाड़ में, सोच के देखो, छह के छह जिले याद करवाए थे, उदयपुर, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, प्रतापगढ़ और वो बांसवाड़ा और डूंगरपुर याद करवाए थे ना। तो दो गढ़ आएंगे, कौन कौन से गढ़ हो गए? चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़। और ये जो हाथों हाथ हो रहे थे पुराने जमाने में, लड़ाई किस तरह हुआ करे थे, लठ लुट लेके आ जा करे थे, बांस बूस लेके आ जा करे थे ना। तो एक जिलो और है कौन सा? बांसवाड़ा। याद हो गए मध्य प्रदेश के दस जिले। कुछ करना है, भरतपुर संभाग में भरतपुर छोड़ दो, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर हो गया। दूसरा हाथों हाथ हाड़ौती रीजन बूंदी छोड़ दो, बारा, कोटा, झालावाड़ हो गया। उसके बाद दो गढ़ के लिए लड़ाई हो रही थी, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़ हो गया। और लड़ाई करने के लिए हाथों में के लेके आगे, डंडे भी लेके आगे, तो बांसवाड़ा हो गया याद। कुछ करना है याद, मजा आयो कि नहीं आयो बताना जरूर है कमेंट में। आप सब लोग लाइक सब्सक्राइब शेयर भी करना है, ठीक है। चलो एक रह गया सिर्फ गुजरात। गुजरात के कितने जिले हैं? छठी का दूध, छप्पन इंच का सीना हमारे मोदी जी का, तो छह जिले हैं। तो शुरू कहाँ से होगा? बांसवाड़ा से, मैंने पहले याद करवा दियो। तो एक तो बांसवाड़ा, ठीक है, उसके बाद डूंगरपुर, उदयपुर, डूंगरपुर, उदयपुर, और उसके बाद वही गुजरात जो है, गुजरात में बाढ़ घनी तगड़ी आओ, ठीक है, और जल के अंदर आओ, ठीक है, तो बाड़मेर, जालोर, और इतनी तगड़ी बाढ़ आओ कि पूरा सिर डूब जाओ उसके अंदर, तो सिरोही याद हो गई। याद होगा जोधपुर संभाग मैंने सबको याद करवायो तो, बाढ़ में गिर गई, जलती जा रही है, उसका सिर के ऊपर मुसीबत आके पड़ी, याद है ना। तो वही सब है, बाड़मेर, जालोर, सिरोही, तीन तो ये हो गए। दूसरा बागड़ संभाग से भी याद कर पड़ सको, बांसवाड़ा, डूंगरपुर और एक मारो उदयपुर। और हमारे जो मोदी जी हैं उनका नाम उदय होता जा रहा, ठीक है, पूरे विश्व में फैलता जा रहा, तो उससे क्या याद कर लो, उदयपुर याद कर लो, हो गया। गुजरात में बाढ़ आयो, जल की बाढ़ आयो, इतनी तगड़ी बाढ़ आयो कि सिर पूरा डूब जाएगा, तो बाड़मेर, जालोर, सिरोही, ठीक है, मोदी जी का नाम लेकिन फिर भी उदय रहेगा, तो उदयपुर और दूसरा बागड़ संभाग, बांसवाड़ा और डूंगरपुर हो गया। सीमाएं याद हुई। इसी तरीके से आप सारे पाकिस्तान की सीमा भी करेंगे अगली बार, ठीक है। इसमें सबसे कम सीमा कौन सी है? पंजाब की है नवासी किलोमीटर, ठीक है, नब्बे कम एक, नवासी किलोमीटर। और सबसे ज्यादा किसके, जिसको साथ दस जिले लग रहे, मध्य प्रदेश सोलह सौ किलोमीटर के आसपास है। याद हुए कि नहीं याद हुए? एक बार रिवाइज करना तो बनता है। पंजाब के दो जिले गंगानगर, हनुमानगढ़। हरियाणा के सात जिले कौन कौन से? हनुमानगढ़, शेखावाटी, चूरू, झुंझुनू, सीकर। राजस्थान की राजधानी कौन सी? जयपुर। उसके बाद अलवर और भरतपुर, ठीक है। उसके बाद यूपी में सिर्फ दो, भरतपुर, धौलपुर। मध्य प्रदेश के अंदर दस, भरतपुर संभाग में भरतपुर छोड़ दो, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर। हाड़ौती में बूंदी छोड़ दो, बारा, कोटा, झालावाड़। उसके बाद दो गढ़, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़, ठीक है। और एक वो लड़ाई किसके साथ कर रहे थे? हाथों हाथ, बांस के साथ, तो बांसवाड़ा।
गुजरात के छह कौन कौन से? बांसवाड़ा, डूंगरपुर, ठीक है, उदयपुर और बाड़मेर, जालोर और सिरोही। मैंने लग रहा है तुम सबको याद हो गए होंगे, रट गए होंगे। इसके ऊपर क्वेश्चन भी करवाऊंगी अगले किसी क्लास में। एक बार प्रैक्टिस कैसे करोगे, खाली नक्शा दिया है मैंने, तुम सबको भी ये खाली नक्शा लेके इस पे प्रैक्टिस करनी है। पांच मिनट और दोगे याद हो जाएगा, रट जाएगा बिल्कुल। क्लास कैसी लगी बताना जरूर है, लाइक सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलना। तुम सबके कमेंट में बहुत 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 मन से पढ़ती हूँ, वो मेरे एनर्जी लेवल को यहाँ से यहाँ ले जाता है, तो कमेंट्स करना आपका काम है, करते रहना। मेरी क्लासेस होती हैं अनअकैडमी प्लस पे, मैं लाइव क्लासेस लेती हूँ। कोई आपको बात पूछनी हो मुझे मेरे Facebook page R S cracker पे फॉलो कर लो, ये मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है और यहाँ पे मुझसे बात भी कर सको। एक सेकेंड, ये हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है। और अनअकैडमी प्लस पे ज्वाइन करो, आर एस के courses English medium Hindi medium दोनों में मिलेंगे। हमारा रेफरल कोड है आर एस क्रैकर, बदल गया है, ये वाला कोड नहीं लगाना, अभी नए वाला कोड लगाना है, ये वाला कोड आर एस क्रैकर, ठीक है। तो अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक हम सबको मेरी घनी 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 राम राम।